Capital smart city को जब लॉन्च किया गया था तो capital smart city के पास तीन यूएसपीज थे, unique selling points. Number one, capital smart city का अपना ज़ाती मेन एम टू मोटरवे पे interchange. Number two, capital smart city का मेन 400 फीट का रोड जिसकी 18 लेन्स हैं। And number three, capital smart city का Golf Course. इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है वो स्टार्टिंग पॉइंट जो capital smart city का पहला यूएसपी है वो ये इंटरचेंज है। सेकंड यूएसपी जो capital smart city का ये मेन बुलेवर्ड है। हम सबसे पहले बात करते हैं इंटरचेंज की और उसके साथ मैं फिर आगे Golf Course एक्सप्लेन करूंगा। इस इंटरचेंज से आज की डेट में अगर आप इंटरचेंज से एक्सेस लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ से प्रॉपर एक्सेस मिलती है। इंटरचेंज जिस तरह लैंडस्केप के साथ तैयार होना है वो अभी तक नहीं हुआ, लेकिन आने वाले दिनों में मोस्ट प्रॉब्ली उस पर भी काम हो जाएगा। हाँ, इंटरचेंज की पॉजिटिव बात यह है कि ये वाला एरिया अगर साल पहले इसी एरिया को देखते हैं आप तो ये इस एरिया में आपको डेवलपमेंट की पेस बहुत स्लो नज़र आती थी, यानी कि इंटरचेंज की एक्सेस और ये रास्ता वगैरह। अभी हम सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में है, सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ये वाला एरिया जो रास्ता जो है ये एग्जिस्ट नहीं करता था। इनफैक्ट जो आपको पूरा लैंडस्केप नज़र आ रहा है ये एग्जिस्ट नहीं करता था, लेकिन उसके साथ फिर सोसाइटी ने इसको टेम्प्रेरी एक्सेस के साथ ओपन किया और साथ ही अभी यहाँ पे देखें आज की डेट में फिजिकली तो आपको प्रॉपर कारपेटेड रोड नज़र आता है जो आगे जाके इस वाले पार्ट से भी मिसिंग है। ये वाला पार्ट अभी रहता है जिसे 400 फुट रोड से कनेक्ट करना है। इसी 400 फुट रोड से कनेक्ट करने के बाद इसने आगे ओवरसीज़ ईस्ट से कनेक्ट करना है। ओवरसीज़ ईस्ट वाली साइड पे देखें तो ये वाला सारा पार्ट जो सोसाइटी के पास प्रीवियस लैंड में एरिया में नहीं था, अगर आप गूगल अर्थ पे मैप को रिवर्स करके देखना चाहें, लेकिन रिसेंटली अब देखें तो यहाँ पे सोसाइटी ने काफ़ी ज़्यादा ब्राउनिंग भी की है और काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट भी इस एरिया में हो रही है। आने वाले दिनों में जब मजीद चेंजेस आएंगे तो इंशाल्लाह मैं दोबारा अपडेट कर दूँगा। चलिए जी, अगेन वापस चलते हैं टॉपिक पे। सेकंड पॉइंट आता है आपका, वो मेन आपका 400 फुट रोड मेन बुलेवर्ड जो है capital smart city का 400 फीट रोड, इसकी जो 18 लेन्स है प्रॉपर इस पार्ट तक आपको प्रॉपर 18 लेन्स बनी हुई नज़र आती हैं, जिसमें आपकी एट लेन्स एट लेन्स इस तरफ आती हैं, फिर बीच में आपका ये हॉर्टिकल्चर वाला पार्ट आता है, फिर टू लेन्स आपकी मेट्रो आती हैं, फिर एट लेन इधर आती हैं। तो eight lane plus eight lane sixteen lane plus two lane is equal to eighteen lane road है जो यहाँ तक बन गया है। ये जो आपको रास्ता नज़र आ रहा है सेंटर में, ये मेट्रो लेन है, ये एंड टू एंड कंटिन्यू करेगी इंटरचेंज से लेके आगे तमाम डिस्ट्रिक्ट को, फिर आगे रिंग रोड के थ्रू पूरे capital smart city को आपस में कनेक्ट करेगी। अब थर्ड जो यूएसपी है वो capital smart city का ये Golf Course है जिसके बारे में आज की वीडियो है। इस Golf Course से एंट्रेंस लेते हैं अगर आप तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आगे ये वाला जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, इस एरिया में सारे Golf Course के विलाज हैं। अभी सोसाइटी की तरफ से उन विलाज पे कंस्ट्रक्शन जो है उनका काम का आगाज़ नहीं किया गया, लेकिन वैसे Golf Course के अंदर आप देखते हैं तो Golf Course के अंदर तकरीबन मोस्टली पार्ट ऐसा है जिस पे उन्होंने वो लैंडस्केपिंग वगैरह शुरू कर दी है और ग्रास की प्लांटेशन भी शुरू कर दी है। ये लेक व्यू कमर्शियल है। लेक व्यू कमर्शियल के सामने ये जो बड़े वाले बॉक्सेस हैं ये चार चार कनाल के हैं और ये वाले जो बॉक्सेस हैं ये दो दो कनाल के विलाज हैं। तो यहाँ पे सोसाइटी सिर्फ कनाल, दो कनाल और चार कनाल के विलाज लॉन्च करेगी और एक कुछ एक छोटा सा कमर्शियल क्लास थ्री मार्केट है वो भी Golf Course के अंदर रखी जाएगी। बाकी Golf Course की जो मेंटेनेंस बिल्डिंग है वो आपको सामने फिजिकली नज़र आ रही है। इसके साथ एक यहाँ पे मार्की बनाई जा रही है, वो भी यहाँ पे तकरीबन स्ट्रक्चर मुकम्मल हो गया है। और आगे इस वाले एरिया में 252 कनाल की जामिया मॉस्क है जिस पे अभी तक कंस्ट्रक्शन का आगाज़ नहीं किया गया। जब वो कंस्ट्रक्शन होगी तो वो बहुत ज़्यादा फ्लैगशिप प्रोजेक्ट होगा।
बल्कि पार्शली यहाँ पे कुछ मशीनरी की मूवमेंट वगैरह शुरू हो गई है, कुछ डिगिंग वगैरह शुरू हो गई है, लेकिन अभी तक ऑफिशियली जो मस्जिद की बिल्डिंग है वो ज़मीन से नहीं निकली। जब वो काम होगा तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से भी डिटेल से वीडियो बना दूंगा। याद रहे कि capital smart city के Golf Course को पीटर हैराडाइन ने डिज़ाइन किया है और पीटर हैराडाइन गोल्फ की दुनिया में सबसे बड़ा नाम है। वो इस तरह से कि जहाँ भी पीजीए स्टैंडर्ड Golf Course का लिस्ट बनाई जाती है तो हमेशा टॉप पे जो रखा जाता है वो रखा जाता है ट्रम्प गोल्फ कोर्सेज को, जो कि यूएसए में मौजूद हैं। और ट्रम्प गोल्फ कोर्सेज को डिज़ाइन करने वाले डिज़ाइनर का नाम है पीटर हैराडाइन। पाकिस्तान में जितना भी रकबा है सात लाख छियानवे हज़ार छियानवे किलोमीटर, वहाँ पे सिर्फ एक पीटर हैराडाइन का डिज़ाइन किया हुआ Golf Course है जो कि है capital smart city में। capital smart city में इस Golf Course की अगर करंट डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें जो गोल्फ मेंटेनेंस बिल्डिंग है वो ऑलरेडी स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है। जो Golf Course के अंदर विलास बनाए जाएंगे जिसमें पंद्रह मरला, एक कनाल, दो कनाल और चार कनाल के विलास होंगे। उन विलास को जो रोड कनेक्टिविटी होती है उसकी एक्सेस तैयार हो रही है, उस पर कारपेटिंग हो रही है। और इसके साथ साथ इस साल के एंड तक नौ होल्स जो हैं उनको मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिया जाएगा। और इसके अलावा जो ग्रास की सैम्पलिंग है जो कि Golf Course के अंदर दो पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे प्रॉपर सैम्पलिंग कर दी गई है और उनकी जब यहाँ पे टेस्टिंग होगी उसके बाद पूरे Golf Course के अंदर इस ग्रास को इंस्टॉल कर दिया जाएगा। तो ये इस वक्त Golf Course की अपडेट है। capital smart city मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की कि तीन यूएसपीज़ थे और तीनों यूएसपीज़ को capital smart city ने अभी तक ऑनर किया है और ये सब कुछ हुआ है पाँच साल के टाइम फ्रेम के अंदर। याद रहे कि पाकिस्तान में हाउसिंग प्रोजेक्ट जब लॉन्च होते हैं तो पाँच साल से लेकर सात साल दस साल तो उनको सिर्फ एनओसी लेने में गुजर जाते हैं। capital smart city ने ना सिर्फ पच्चीस हज़ार छः सौ दो कनाल का ओवरऑल लैंड का एनओसी लिया जो कि आरडीए से अप्रूव्ड है, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा एनओसी है। उसके साथ साथ बारह अरब रुपए की लागत से मेन एम टू मोटरवे पे अपना ज़ाती इंटरचेंज अप्रूव करवाया। नंबर थ्री, कैपिटल स्मार्ट ने 400ft road की कमिटमेंट की थी और 400ft road main 18 lane main boulevard तकरीबन पौने दो किलोमीटर की कंस्ट्रक्शन जो है वो इस वक्त साइट पे हो चुकी है। अगर मैं प्रिसाइसली बात करूं तो 1.69 किलोमीटर्स की जो कंस्ट्रक्शन है वो साइट पे हो चुकी है, जहां पे प्रॉपर कारपेटिंग हो चुकी है और प्रॉपर लेन्स की डिमार्केशन हो चुकी है। Number three, capital smart city का आपके सामने Golf Course है जिसमें अभी इस वक्त अभी साइट पे कोई भी इंडिविजुअल नहीं रहता, किसी मेंबर ने अभी तक साइट पे जाके रिहाइश इख्तियार करना शुरू नहीं की, मासिवाय तीन फैमिलीज़ के जो अभी रिसेंटली मूव किए उन capital smart city में। लेकिन capital smart city के अंदर जो फैसिलिटीज़ हैं, जो डेवलपमेंट की पेस है, वो मुल्क के हालात किस तरह के भी हों, आप इस वक्त देखें तो पाकिस्तान के हालात जो हैं वो अपनी हिस्ट्री के वर्स्ट यानी कि सबसे बदतरीन हालात में से पाकिस्तान गुजर रहा है। लेकिन capital smart city की साइट विजिट करें तो आपको डेवलपमेंट की पेस वही नज़र आती है जो दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस में नज़र आती थी। बीच में कोविड भी आया, पाकिस्तान के हालात भी ख़राब हुए। Irrespective of the challenges faced by the management of Capital Smart City, आपको साइट पे हर वक्त काम होता हुआ नज़र आता है। तो डेफिनेटली आपकी लॉन्ग रन में जाके देखें, जब ये पूरा प्रोजेक्ट डिलीवर हो जाएगा, ऑलमोस्ट तीन लाख कनाल का प्लस का प्रोजेक्ट होगा, एक नया शहर आबाद होगा और वो शहर ऐसा होगा कि जो मॉडर्न स्टैंडर्ड्स पे तैयार किया जाएगा। यानी कि आपने पाकिस्तान के किसी शहर में से पहले, जैसे मैंने बात की कि पीटर हैराडाइन के डिज़ाइन के वक्त Golf Course का नाम नहीं सुना होगा, किसी शहर में आपने इससे पहले स्मार्ट अप्लाइंसेस घर में इंस्टॉल करने का कॉन्सेप्ट नहीं सुना होगा, किसी सोसाइटी में आज से पहले आपने जो विंड टर्बाइन है उनका कंसेप्ट नहीं सुना होगा। जो गार्बेज कलेक्टर है उसके हवाले से जो इटालियन कंपनी से इसे कॉन्ट्रैक्ट किया है और साइट पे मौजूद हैं, उनका कॉन्सेप्ट नहीं सुना होगा। तो capital smart city ने ये सब कुछ करके दिखाया है, that too in the time frame of only five years.